कोई मुझे समर्थन नहीं किया था जब मेरे ऊपर इस तरह की टिप्पणी आजम खान साहब को ये आदत है, आदत से मजबूर है ये, अगर ये नहीं करता है तो ये नई बात होगी, लेकिन बात ये है कि इसके स्तर किस तरह का गिर गया है कि ये संविधान को, लोकतंत्र के ऊपर दर्जा उड़ा रहे कि ये कभी सुधरेगा नहीं है। कि मैं एक महिला को, हम लोग इसको रिपीट भी नहीं कर सकते, इसको वापस हम ये, ये टिप्पणी किया करके हम मुंह से बोल भी नहीं सकते हैं। उस तरह की ज़बान इन्होंने इस्तेमाल किया है इस बार, तो मतलब हद पार कर दिया। अब मेरा क्षमता ख़त्म, अब मेरे लिए वो कभी भी भाई नहीं है, कुछ भी नहीं है। वो हमारे लिए इतना दुश्मनी बना दिया, पता नहीं मैंने उनके लिए क्या किया है, मैंने ऐसे कौन सी बात कर दिया कि वो इस तरह की टिप्पणी कर रहा है, लेकिन उसके ऊपर एफआईआर भी हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये जनता तक पहुंचा है और इसको छोड़ेंगे नहीं लोग। और मैं चाहती हूं कि इसका, इसका चुनाव तो मतलब इसका चुनाव नहीं होना चाहिए, इसको चुनाव से इसको रद्द करना चाहिए, क्योंकि ये आदमी ऐसा है कि ये अगर चुनाव जीत गया तो लोकतंत्र क्या होगा, महिलाओं के समाज में महिलाओं के स्थान भी नहीं मिलेगा, महिलाओं की रक्षा नहीं है, तो हम जाएंगे कहाँ? क्या मैं मर जाऊं तब सु-, आप लोगों को तसल्ली होगा, या मैं यहाँ से चले जाऊंगी? आप लोग सोच रहे हो कि मैं रामपुर छोड़ूंगी, अभी मैं डर के, मैं इसके टिप्पणी को मैं डर, डर के मैं यहाँ से चली जाऊंगी, नहीं जाऊंगी, नहीं जाऊंगी। अब मैं डट के रहूंगी, चुनाव लड़ूंगी। आप आजम खान साहब आप सुनो, मैं तुमको हार के रहूंगी और मैं हारने के बाद मैं बताऊंगी मैं jaya prada क्या है। जनता बोल रही है, जनता उखड़ रही है, जनता में आक्रोश है। आप इस तरह का बयान करते हो? क्या आपके घर में माँ नहीं है? आपके घर में बहू नहीं है? आपके बहू के साथ इस तरह करते हो? आपके बीवी के साथ इस तरह के बयान करोगे?
जया जी, एक बात और है कि वहां पर अखिलेश यादव मौजूद थे जब ये बयान दिया है। ये बयान उनकी पार्टी के सुप्रीमो की मौजूदगी में दिया गया बयान है। ये क्या दिखाता है, इस, ये क्या सोच दिखाता है? और अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है अखिलेश यादव की ओर से, कोई मजम्मत भी नहीं की गई इस बयान की।
अखिलेश को मैं भाई माना, छोटा भाई मेरा, लेकिन, लेकिन उस, उस समय भी, भी जब आजम खान मेरे ऊपर हमला कर रहा था, मेरे ऊपर इस तरह के बद, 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 अभद्र शब्द इस्तेमाल कर रहा था, तब क्या किया है? तब कुछ भी नहीं किया। अमर सिंह जी ने मुझे रक्षा किया, इसके वजह से अमर सिंह जी को पार्टी से निष्कासित कर दिया था, क्योंकि अमर सिंह jaya prada को रक्षा किया है और अमर सिंह जी को भी नहीं छोड़ा लोग। क्यों? मतलब हमारे लिए महिलाओं में महिलाओं को टिप्पणी कर सकते हैं, अभद्र शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई अच्छे इंसान इस समाज में हो तो वो मुझे रक्षा करे तो उनको भी छोड़ नहीं छोड़ेंगे, कैरेक्टर असैसिनेशन करेगा आप लोग बताइए तो कौन रक्षा करेगा हमारे लिए? महिलाओं का कोई स्थान है इधर?
ठीक ठीक है जय ठीक है।
मैडम वो कह रहे हैं कि आपके लिए कमेंट उन्होंने नहीं किया।
देखिए इनसे बात करिए, बोलो बोलो।
हाँ उधर बात। अपना परिचय दे दीजिएगा पहले मैडम आप।
पहले बता दीजिए।
मैं Preeti Sapru, film actor, producer, director, writer. और अ, मैं यहाँ, मैं, हम दोनों ने एक फिल्म की थी आज का अर्जुन और कानून की जंजीर। वहाँ से हमारी दोस्ती बहुत अ, बहन की तरह हम एक दूसरे को मानते हैं। मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ इनको, बहुत ही नेक दिल इंसान है, बहुत ही मतलब जिसे कह सकते हैं ये अ, रामपुर के सौभाग्य है कि ये लेडी यहाँ से आपके लिए आपकी सेवा में आई हैं। और इन पे ऐसी, मैं तो कल रात को जब मुझे किसी ने दिखाया, मैं सौगंध खा के कहती हूँ आपको, मैं रात भर सोई नहीं हूँ। मेरे रात भर दिमाग में ये चल रहा था कि ऐसी जुबान आदमी किसी महिला के लिए यूज कर सकता, ऐसे शब्द, भगवान मैं क्या कहूँ उनके लिए, क्या कहूँ। मैंने तो कभी ऐसे शब्द सुने ही नहीं है लाइफ में। वो शब्द आप यूज कर रहे हैं उसके लिए जो आपको स-, अपना सब आराम छोड़कर आपकी सेवा में यहाँ आए। ये आप आज यहाँ इसलिए आई हैं, भारतीय जनता पार्टी ने उन, इन्हें इसलिए चुना है क्योंकि ये पी-, इनका रिकॉर्ड है कि जब ये यहाँ सांसद रही हैं, इन्होंने इतना जन के हित में काम किया है। और जहां मैं जा रही हूँ इनके साथ, मैंने देखा है लोगों का हजूम इकट्ठा हो रहा है, उनके चेहरे पे वो उम्मीद, वो विश्वास इन पर दिख रहा है। और मैं आपको ब-, बता दूं आजम जी, ऐसी बातें करने से आप उठ रहे नहीं हो, आप गिर रहे हो। आप जैसी बात कर रहे हो इतना।